तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे shram bibhajn aur jati pratha वर्ग टेन यानी कक्षा दस के लिए गोदलू भाग टू है। इसके जो लेखक है डॉक्टर bhimrao ambedkar, जैसा कि आप यहाँ पर इनका पिक्चर देख रहे हैं। तो अभी हम आपको बता देंगे कि इस चैप्टर के जितने जो नोट्स होते हैं, नोट्स मतलब इनका जो लेखक है, इनका जन्मदिन, ये कब जन्म लिए थे, कौन कौन सी किताब लिखे थे, और इसके साथ साथ आपको जो है लास्ट में पच्चीस ऑब्जेक्टिव भी देंगे। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हम यहाँ पर देख लेते हैं कि shram bibhajn aur jati pratha के जो लेखक है वो डॉक्टर bhimrao ambedkar है। इसके लेखक का नाम क्या है? डॉक्टर bhimrao ambedkar. ये जो है इनका जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को हुआ था। इनका जन्म कब हुआ था? चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को मध्य प्रदेश के महू में हुआ था। मध्य प्रदेश के महू में इनका जन्म हुआ था चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को। ठीक, यहाँ तक क्लियर है। इसका निधन जो है छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को हो गया था। इनका निधन मतलब मृत्यु जो है छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को हो गया था। अभी हम आगे चलेंगे। अगला जो देख सकते हैं यहाँ पर जो पिक्चर आपको दिख रहा है ये है गोदलू भाग टू। ठीक है, गोदलू भाग टू ये कक्षा दस है, इसी का है। इसके लेखक है डॉक्टर bhimrao ambedkar. ये बड़ौदा के महाराज थे, ठीक है, जो इनको पढ़ने में मदद किए थे, क्योंकि इनके पास इतना रुपया नहीं था। तो उस समय बड़ौदा के महाराज क्या किए, इसको छात्रवृत्ति दिए। तब जाकर के न्यूयॉर्क, अमेरिका, लंदन, अलग अलग जगह से पीएचडी, अलग अलग लॉ के डिग्री, अलग अलग डिग्रियां जो है प्राप्त की। उसके बाद से जो है ये अपने देश भारत में आया और उसके बाद संविधान की निर्माण किया। तो अभी हम देख लेते हैं इसके बारे में। कहा जाता है कि उन्नीस सौ तेरह का समय था, उन्नीस सौ तेरह का समय था जब अंबेडकर ने कोलंबिया यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के लिए आर्थिक मदद के लिए बड़ौदा महाराज के यहाँ आवेदन किया, आवेदन दिया। आवेदन मतलब पत्र लिख करके, जैसे लेटर होता है ना, आवेदन पत्र, एप्लीकेशन दिया। ठीक है, तो उन्नीस सौ तेरह में ये कोलंबिया यूनिवर्सिटी जो है उसमें पढ़ाई के लिए उसको पैसा नहीं हो रहा था, तो बड़ौदा के महाराज के यहाँ ये आवेदन किया कि देखिए फला फला चीज है, हमको गरीब आदमी है, हमको पढ़ने की जरूरत है, पैसा नहीं है जिसका नहीं है। तो क्या किया, आर्थिक मदद के लिए बड़ौदा महाराज के यहाँ क्या किया, ये, ये आवेदन किया। जब ये महाराज के सामने पहुंचा तो उन्होंने इसे मंजूरी, मंजूर करके अंबेडकर को सालाना स्कॉलरशिप देनी शुरू कर दिया। जब यह आवेदन बड़ौदा महाराज के पास पहुंचा तो स्कॉलरशिप देना शुरू कर दिया। ठीक है, और इसके बाद ये विदेशों में जाकर के उच्च शिक्षा ग्रहण करना इसके लिए आसान हो गया। क्लियर, यहां तक क्लियर है। अब सवाल यह है कि केबीसी में एक सवाल आता है कि वो महाराज, यानी वो महाराजा जिसने विदेशों में उच्च शिक्षा लेने में डॉक्टर अंबेडकर की मदद किया, यानी डॉक्टर अंबेडकर को कौन ऐसा राजा है जो मदद किया जिसके कारण डॉक्टर bhimrao ambedkar विदेशों में शिक्षा ग्रहण कर सका। विदेशों मतलब न्यूयॉर्क, अमेरिका, लंदन, ये सब में केबीसी में सवाल पूछा हुआ था अमिताभ बच्चन।
ठीक है, केबीसी का ये सवाल था। तो ये यहां से समझ लो कि बड़ौदा के महाराज, इसका आंसर क्या हो जाएगा? बड़ौदा के महाराज। अगला जो है shram bibhajn aur jati pratha के लेखक जानते हो कि डॉक्टर bhimrao ambedkar होता है। shram bibhajn का मतलब है कि मजदूरी का बंटवारा। जैसे कोई नाई हो गया हजाम जो बाल काटता है, पंडित जी पूजा कराता है, ठीक है, बहुत अलग अलग जाति है जिसके अनुसार से उसका पेशा होता है। जैसे यादव सब कहता है कि दूध बेचता है, ठीक है, साहु जी सब कहता है कि तेल तेल पेरता था पहले, तो अलग अलग जाति के अनुसार से उसमें पेशा पहले था। लेकिन ये पैतृक पेशा को, ये पैतृक पेशा से इसका नफरत था कि जो आदमी पैतृक पेशा है उससे ऊपर उठना चाहता है तो नहीं उठने देता था पहले। अगर कोई पंडित जी का बेटा है उसको बाल काटते हुए देख करके लोग सब क्या कहेगा? लोग सब कहेगा पगला गया है ससुरा, पंडित जी में जन्म ले लिया है अब बाल काटने जाता है, है कि नहीं? अगर पंडित जी का बेटा है बेटा है वो दूध बेच रहा है फिर भी कहेगा पगला गया, क्योंकि उसको पूजा पाठ कराना अच्छा लगता है। और आजकल तो क्या चेंज हो गया है तो बड़े बड़े पद पर भी बैठ गया होगा, ठीक है। तो ये कह रहा है कि इनका bhimrao ambedkar का जो जन्म है चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को हुआ था, ये याद रखना है। मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश के महू में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? मध्य प्रदेश के महू में। उच्च शिक्षा के लिए न्यूयॉर्क अमेरिका, फिर वहां से लंदन गया था। कहाँ कहाँ गया था? न्यूयॉर्क अमेरिका, फिर उसके बाद कहाँ गया था? उसके बाद ये लंदन भी पहुंच गया था। तो न्यूयॉर्क अमेरिका और लंदन पहुंचने के बाद ये बड़े बड़े डिग्रियां हासिल की। क्या किया? बड़े बड़े डिग्रियां हासिल किया। उसके बाद से जो है ये फिर वहां से राजनीति में सक्रिय हुए, यानी कि वहां से क्या किया, वकालत करने के बाद राजनीति में सक्रिय भूमिका निभाते हुए इन्होंने अछूतों, स्त्रियों, मजदूरों को मानवीय अधिकार तथा सम्मान दिलाने के लिए अथक संघर्ष किया। ठीक है, बहुत ज्यादा संघर्ष किया कि लोगों को सम्मान मिले, स्त्रियों को समान अधिकार मिले, गरीब आदमियों को उसको समान अधिकार मिले। इस तरीके की अथक प्रयास जो है कौन किया? डॉक्टर bhimrao ambedkar किया, जिसका जन्म कब हुआ था? चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को। चौदह अप्रैल, चौदह अप्रैल याद रखो, चौदह, ठीक है, चौदह अप्रैल डॉक्टर bhimrao ambedkar, इनका जन्म हुआ था अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट ये है कि इनका निधन छह दिसंबर, छह दिसंबर याद रखना, एक दो तीन चार पांच छह, पांच के बाद छह आता है। किसी किसी आदमी को छह गो उंगली हो जाता है, मतलब समझो कि डॉक्टर bhimrao ambedkar का एक अलग लेवल का था, मतलब उंगली नहीं था, मतलब हम तुमको समझा रहे हैं कि किसी किसी आदमी को छह गो उंगली हो जाता है तो प्रतिभाशील आदमी रहता है। उसी तरह से डॉक्टर bhimrao ambedkar भी प्रतिभाशील था, मतलब हम इसको ट्रिक बना रहे हैं, छह उंगली से छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन में छप्पन इंच का सीना, समझ लो छप्पन इंच का सीना करके ये मरा। छप्पन इंच का सीना जानते हो ना, बहुत हाईली सीना होता है, कहता है कि मोदी जी के छप्पन इंच का सीना है, तेना याद रखना। छह गो उंगली था, छप्पन इंच का सीना लेकर के मरा, मतलब छह गो उंगली था नहीं, समझना है, ट्रिक बनाना है, ठीक है, ताकि वो याद रहे हमेशा के लिए।
अगला पॉइंट हम देख लेते हैं, इसकी कुछ रचनाएं हैं। रचनाएं का मतलब कौन कौन से किताब लिखे हुए थे। ये जो है the caste in India, ठीक है, उसके बाद their mechanism, genesis and development, who are Shudras, Buddha and his Dhamma, ठीक है, annihilation of caste. Annihilation of caste का ही एक पार्ट है, एक अंश है shram bibhajn aur jati pratha. The untouchable, who are they इत्यादि ये किताब लिखे हुए। इसमें से पूछेगा the caste in India, the caste in India किसके द्वारा लिखा गया है? Doctor Bhimrao Ambedkar. Their mechanism किसके द्वारा लिखा गया है? Doctor Bhimrao Ambedkar. Genesis and development किसके द्वारा है? Doctor Bhimrao Ambedkar. Who are Shudras? Doctor Bhimrao Ambedkar. Buddha and his Dhamma, doctor Bhimrao Ambedkar. Annihilation of caste, doctor Bhimrao Ambedkar. Annihilation of caste का ही एक छोटा सा पार्ट है, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का ही छोटा सा पार्ट है shram bibhajn aur jati pratha, इसी का एक छोटा सा पार्ट है shram bibhajn aur jati pratha. अगला है the untouchable, who are they, ये सब जो है इसी में आता है। क्या होता है? इसी में आता है। तो इसका मतलब है कि shram bibhajn aur jati pratha का, shram bibhajn aur jati pratha का लेखक जो है कौन है? shram bibhajn aur jati pratha के जो लेखक है वो डॉक्टर bhimrav ambedkar है, जो अलग अलग किताब the caste in India, their mechanism, genesis and development, who are Shudras, Buddha and his Dhamma and annihilation of caste, the untouchable, who are they, ये सब किताब लिखे हुए। अगला है यहाँ पर अगर तुम देखो प्रस्तुत पाठ जो है shram bibhajn aur jati pratha के हो, अगर हम इसके सारांश को देखें, पाठ का जो सारांश है उसके बारे में, तो पहले पाठ के परिचय को देख लेते हैं। इसमें कहता है कि shram bibhajn aur jati pratha लेखक के विख्यात भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का अंश है। एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का अंश है। यह भाषण लाहौर में जाति पाति, यह भाषण कहाँ गया था? जाति पाति तोरक मंडल के वार्षिक सम्मेलन के लिए तैयार किया गया था, यानी एक सम्मेलन समारोह होने वाला था, उसके लिए ये तैयार किया गया था। लेकिन क्या हुआ, लोगों को जो था वो सब नहीं मिल पाया। आज आयोजकों की सहमति न बनने के कारण क्या हुआ था, आयोजक जो था उसकी सहमति न बनने के कारण सम्मेलन स्थगित हो गया और यह पढ़ा ना जा सका, मतलब इसके बारे में बोला ना जा सका। ठीक है, लेखक ने जातिवाद के आधार पर ही की जाने वाली असमानता को विरोध किया, असमानता का विरोध किया और असमानता का विरोध किया। उसके बाद इस आलेख के माध्यम से लोगों में मानवीयता, सामाजिक सद्भावना, भाईचारा जैसे मानवीय गुणों का विकास करने का प्रयत्न किया गया। लेखक का मानना है कि आदर्श समाज में समानता, स्वतंत्रता और भाईचारा का होना आवश्यक है। ये क्वेश्चन जो है तुमको ऑब्जेक्टिव में आएगा, आदर्श समाज में क्या क्या चीज का होना आवश्यक है, तो समानता, ठीक है, याद रखो, समानता, स्वतंत्रता और भाईचारा का होना आवश्यक है। ये सब चीजें जो है सभ्य समाज में, आदर्श समाज में होना आवश्यक है। अगला चीज देख लेते हैं।
shram bibhajn aur jati pratha के पाठ का सारांश। पाठ का सारांश का मतलब है कि अब यहाँ से मेन पॉइंट है जो किताब है उसका शॉर्ट समरी करके यहाँ पर दे रहा है, जिसको पढ़ने के बाद पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। तो कह रहा है कि प्रस्तुत पाठ जो है shram bibhajn aur jati pratha में लेखक ने जातीय आधार पर की जाने वाली असमानता के खिलाफ क्या किया, अपना विचार प्रकट किया। लेखक का कहना है कि आज के परिवेश में कुछ लोग जातिवाद के कटु समर्थक है। कुछ लोग क्या है, जातिवाद के कटु समर्थक है। कटु समर्थक मतलब अगर वो पंडित जी है तो पूजा ही कराएगा, अगर वो नहीं है तो बाल ही काटेगा, इसके अलावा वो कोई पेशा नहीं बदल सकता है। ठीक है, तो ये एक कहता है कि कटु समर्थक। उसके अनुसार, उनके अनुसार कार्य कुशलता के लिए shram bibhajn आवश्यक है, श्रम का विभाजन आवश्यक है। जैसे कोई नाई है तो वही बाल काटेगा, पंडित जी है तो वही पूजा कराएगा, यादव है तो वही दूध बेचेगा। इस तरीके के श्रम का विभाजन करना चाहता है, क्योंकि जाति प्रथा shram bibhajn का ही दूसरा रूप है। लेकिन लेखक की आपत्ति है कि जातिवाद shram bibhajn के साथ साथ श्रमिक विभाजन के श्रमिक विभाजन के भी रूप लिए हुआ है। यानी श्रम तो बंटवारा कर ही रहा है, श्रमिक को भी बंटवारा कर दे रहा है। श्रम मतलब मजदूर का बंटवारा कर रहा है, ठीक है, तो मजदूर का बंटवारा कर रहा है जाति के अनुसार से, तो ये इनका कहना है। ठीक है, तो क्या कर रहा है कि श्रमिक विभाजन का भी रूप ले चुका है। श्रमिक मतलब मजदूरों का, ठीक है, कार्यों का। श्रम मतलब समझ, समझ में आ रहा है ना, श्रम और श्रमिक में थोड़ा सा अंतर, मजदूर और मजदूरी, मजदूर मजदूरी करता है, बस इतना ही का अंतर है। ठीक है, श्रमिकों का यह विभाजन जो है, श्रम विभाजन किसी भी सब समाज के लिए आवश्यक है, किसी भी सब समाज के लिए आवश्यक है। परंतु भारत की जाति प्रथा श्रमिकों का, ठीक है, भारत की जाति प्रथा क्या है, तो भारत की जाति प्रथा अस्वाभाविक विभाजन करती है और इन विभिन्न वर्गों को एक दूसरे की अपेक्षा ऊंच नीच की करार देती है। क्या करती है, ऊंच नीच की करार देती है। जैसे कोई आदमी अगर बाल काट रहा है तो कहेगा उसको नीच है, कोई पंडित जी पूजा करा रहा है तो ऊंच है। लेकिन आजकल क्या है कि कोई भी जात पंडित जी बन जाता है, कोई भी जात बाल कटवा लेता है, बाल काटता है। बाल कटवाना मतलब काटना एक अलग गुण हो गया। जैसे अगर तुम दिल्ली में जाओ तो तुमको कोई भी जाति बाल काटते हुए मिल जाएगा, यहाँ तक कि बड़े बड़े जाति राजपूत बाभन से भी बाल काटता है। क्यों? क्योंकि आजकल उसमें, उस विभाग में, उस क्षेत्र में पैसा ज्यादा है तो लोग अपना पैसा चेंज कर लेता है, लोग उसके बारे में बहुत कम जानता है। लेकिन वही आदमी अगर गांव में काटे तो उसको चलने देगा नहीं, कहेगा ए पगला गया, इसको जात में से छांटो, ये ना कहता है कि नहीं। आजकल तो ये भी हो गया है कि अगर कोई लड़का किसी लड़की को या किसी के लड़का या लड़की को भगा करके ले जाता है, अगर लड़का ऊंच जात का लड़की नीच जात का है तो उसको अगर भगा के ले गया तो उसको जात में से छांट देता है। और कोई लड़का मान लो हिंदू है गांव सब में, अगर मुस्लिम की लड़की से शादी कर लिया तो उसको कहेगा जाति में से छांट देगा, लो अब हमारा जाति में भोज वोज नहीं खाने आना है, हमारा घर नहीं आना, हम छुआ जाएंगे। तो डॉक्टर bhimrao ambedkar का कहना था ये सब क्यों हो रहा है, ये सब आदमी का बना बनाया है, ये सब चीज नहीं होना चाहिए, है ना। इसीलिए क्या हुआ, जाति पारित तोरक मंडल जो लाहौर में हुआ था अधिवेशन, उसको ये ध-, मतलब वहां के आदमी सब हटवा दिया, कहा कि नहीं, नहीं होने वाला इसका ये सम, मतलब ये इसके बारे में करना चाहते थे। ठीक है, अभी हम देख लेते हैं अगला पॉइंट।
पाठ के सारांश में लेखक कहते हैं कि जाति के आधार पर shram bibhajn विश्व के किसी भी समाज में नहीं पाया जाता, सिर्फ और सिर्फ भारत में पाया जाता है। विश्व के किसी भी समाज में ये तरीके के जो जाति, जो श्रम का विभाजन है जाति के अनुसार से वो नहीं पाया जाता। जाति प्रथा को यदि shram bibhajn भी मान लिया जाए तो यह स्वाभाविक नहीं है, क्योंकि मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं होता, ठीक है। इसीलिए सक्षम समाज का कर्तव्य है कि व्यक्तियों को अपने रुचि या क्षमता के अनुसार पेशा अथवा कार्य चुनने के लिए योग्य बनाए। कोई आदमी है, जैसे पहले के होता क्या था कि टीचर सब आदमी नहीं बन सकता था, टीचर टीचर भी बनने के लिए पंडित जी होना पड़ता था, बड़ा आदमी होना पड़ता था, पंडित जी खास करके टीचर पहले बनता था। लेकिन आजकल क्या है, जमाना चेंज हो गया, कोई भी आदमी टीचर बन सकता है, जिसके अंदर योग है, जो पढ़ा सकता है, वो बड़ा से बड़ा टीचर बन सकता है, है कि नहीं। इस सिद्धांत के विपरीत जाति प्रथा का दूषित सिद्धांत यह है कि इससे मनुष्य के माता पिता का सामाजिक स्तर के अनुसार पेशा अपनाने के लिए मजबूर किया जाता है। अगर बच्चा जाति प्रथा में गर्भ धारण के समय ही कह दिया जाता है कि बच्चा जो है, ठीक है, अगर देख लो कि सबके मनुष्य का पेशा निर्धारित किया जाता है, यानी गर्भ धारण के समय अगर बच्चा नाई का बच्चा है तो गर्भ धारण के समय ही कह देगा कि बेटा होगा तो बाल काटेगा, इसके अलावा दूसरा कोई काम नहीं कर सकता पहले, ठीक है। लेकिन आजकल वो पेशा चेंज कर सकता है, आजकल जमाना चेंज हो गया। लेकिन पहले के जमाना में 1913 के 1956 के समय बताओ बहुत मतलब जाति पाति था। यहाँ तक कि उस समय अगर देख लो अभी भी कुछ आदमी ऐसा है दूसरा जाति के घरे का पानी नहीं पीता, नीच जाति अगर देख लेगा कि नीच जाति है तो पानी नहीं पिएगा और अगर बैठेगा भी नहीं, जाएगा खड़े खड़े ओ फलना बा दूरा पर से अढ़ा उड़ा करके चली आएगा, ऐसा ऐसा। लेकिन आजकल क्या है, जमाना चेंज हो गया है। आजकल हिंदू हो मुस्लिम हो, चाहे हिंदू का लड़का हो चाहे मुस्लिम का लड़का हो, साथ में मिल करके खाता है, साथ में बैठता है, साथ में घूमता है। लेकिन पहले हिंदू के लड़का मुस्लिम के लड़का के जोड़े बैठता भी नहीं था, सही से, ऐसा माना जाता है, सही से बैठता भी नहीं था। भले वो आंदोलन में कुछ आदमी सब हिंदू भी साथ दिए, मुस्लिम भी साथ दिए भारत को आजाद कराने में, लेकिन इस तरह के कंडीशन जो है अभी भी तुमको बहुत जगह पर देखने को मिलता है, कटुबाधक, जिसके कारण क्या होता है, जिसके कारण जो होता है राइट वगैरह हो जाता है। अगला देख लो, इसमें कह रहा जाति प्रथा पेशे, पेशे का दोष निर्धारण ही नहीं करती, बल्कि यह जीवन भर के लिए मनुष्य को एक ही पेशे में बांध देता है, है कि नहीं। अब वो आदमी जन्म लिया उसी में वो बन जाएगा, बन जाएगा कि तुमको यही काम करना है, दूसरा कोई काम नहीं करना है। इसके कारण यदि किसी उद्योग धंधे या तकनीक में परिवर्तन हो जाता है तो लोगों को भूखे मरने के अलावा कोई चारा नहीं रह जाता। ऐसे कोरोना, कोरोना काल में कोई बाल दाढ़ी नहीं कटवाता था, लेकिन अगर वो उसके नाई को कोई दूसरा पेशा अगर नहीं मालूम रहता तो क्या वो जी पाता? नहीं जी पाता। तो दो साल तक कोरोना रहा है ना, तो अलग अलग पेशा करता होगा, कोई दूसरा काम करता होगा, खेती बाड़ी करता होगा या दूसरा कोई काम करता होगा, उससे अपना जीवन यापन किया। तो ये कहता है कि कोई उतार चढ़ाव आए तो उसमें वो न बढ़े, बल्कि आगे कोई दूसरा काम कर सके।
तो लोगों का भूखे मरने के अलावा कोई पचारा नहीं रहता, क्योंकि खास पेशे में बंदे होने के कारण वो बेरोजगार हो जाता है। क्या होता है, अगर वो उसको अलावा नाई के काम के अलावा कोई दूसरा काम नहीं आता है तो बेरोजगार हो जाता है। हिंदू धर्म की जाति जो होता है पैतृक पेशा, हिंदू धर्म की जाति जो होता है प्रथा किसी व्यक्ति को उसका ऐसा पेशा चुनने की अनुमति नहीं देता है कि जो उसका जन्मजात नहीं हो, ठीक है, जो उसका पैतृक पेशा न हो, भले वो उसमें माहिर हो या परंपरागत ही क्यों ना हो, यानी माहिर हो या ना हो, परंपरागत हो या ना हो, लेकिन दूसरा पेशा चुनने के अधिकार नहीं देता है। आप किसी भी कार्य में कितना भी अच्छा होते हैं, क्या हुआ, जाति प्रथा के अनुसार अपने पिता का ही पेशा अपनाना पड़ता। बहुत आदमी को देखोगे है ना, आजकल क्या है, बड़का बड़का आदमी है, बिजनेसमैन है, अंबानी के बेटा अंबानी बनेगा, टाटा के बेटा टाटे बनेगा, बिरला के बेटा बिरले बनेगा, तो ये सब बिजनेसमैन हो गया है ना। लेकिन पंडित जी के बेटा पंडित जी बनता है, पूजा पाठ कराता है। लेकिन आजकल तो उतना नहीं होता है। आजकल ये भी नहीं देखते हैं कि नाई के बेटा नाई बनता, जॉब भी करता है, बड़े बड़े जॉब पोस्ट पर गया है, बड़ा बड़ा आदमी किया गया है, है ना। अगला पॉइंट को देखते हैं। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि भारत में पेशा परिवर्तन की अनुमति न होने के कारण बेरोजगारी होती है। जाति प्रथा से किया गया shram bibhajn किसी को सुरक्षा पर निर्भर नहीं होता, किसी की सुरक्षा पर निर्भर नहीं होता जाति प्रथा, जिसके कारण लोग निर्धारित कार्य को और रुचि के साथ व्यवस्था के साथ करते हैं। जैसे कोई आदमी को हम कोई वर्क दे देंगे लेकिन उसका उसमें इंटरेस्ट नहीं है तो क्या करेगा, ये टाइम देखेगा, बार बार घड़ी देखेगा कि कब समय हो कि हम निकले यहाँ से, है कि नहीं। जैसे हमारा जैसे आदमी के कब एतवार आए कि छुट्टी मिले, है कि नहीं। तो इसमें इंटरेस्ट, अब देखो इंटरेस्ट का मतलब क्या है कि किसी भी आदमी को अगर दो पांच रुपया मिलने वाला, उसके बदले में अगर उसको दो रुपया भी मिल रहा है, अगर इतवार पड़े चाहे सोमवार पड़े, कोनो दिन पड़े, अगर उसमें वो इंटरेस्ट होकर के काम कर रहा है सही है, नहीं कर रहा तो नहीं है। तो मत सोचना कि हमको इंटरेस्ट नहीं है, नहीं इंटरेस्ट रहता तो अभी तक हम जॉब कर लिए रहते, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, जिसके कारण लोग निर्धारित कार्य को रुचि के साथ व्यवस्था पूर्ण करता है। इसी प्रकार जाति पाति जो होता है, जाति पाति प्रथा व्यक्ति की स्वाभाविक प्रेरणा, रुचि व आत्मशक्ति को दबाकर उन्हें स्वाभाविक नियमों को स्वाभाविक नियमों में जकड़ करके निष्क्रिय बना देता है। निष्क्रिय का मतलब है जकड़ करके उसको गुलाम बना देता है कि तुमको यही पेशा अपनाना है। जाति प्रथा में shram bibhajn जो होता है वह मनुष्य की इच्छा पर निर्भर नहीं करता, बल्कि वो अपने पिता के पेशों में बंध जाना पड़ता है। ऐसी स्थिति में जहां काम करने वाला का ना दिल लगता है, न दिमाग उसमें लगता है, कोई एक्स्ट्रा सोच नहीं सकता है, कोई कुशलता भी प्राप्त नहीं की जा सकती है। इसलिए लेखक कहते हैं कि आर्थिक आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा का एक हानिकारक पड़ता है, ठीक है। अगला देख लेते हैं पाठ का सारांश में समाज के रचनात्मक पहलू पर विचार करते हुए लेखक का कहना है, कि आदर्श समाज वह समाज है जिसमें स्वतंत्रता, समता, भाईचारा को महत्व दिया जा रहा हो। लेखक भाईचारे की तुलना दूध पानी के मिश्रण की तरह करता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है बिहार बोर्ड में। लेखक जो है भाईचारे का तुलना किससे के द्वारा करता है? तो लेखक भाईचारे का तुलना जो है दूध पानी के मिश्रण के द्वारा करता है। किसके द्वारा? तुलना जो है दूध पानी के मिश्रण द्वारा करता है। लेखक जो है भाईचारे का जो तुलना जो है दूध पानी के मिश्रण के द्वारा करता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है। ये भाईचारे को दूसरा लोकतंत्र कहते हैं। दूसरा लोकतंत्र किसे कहते हैं? भाईचारे को। भाईचारे का दूसरा नाम क्या है? लोकतंत्र। लोकतंत्र का दूसरा नाम क्या है? भाईचारा। लेखक अंत में कहते हैं कि समाज में एक दूसरे के प्रति श्रद्धा और सम्मान की भावना रखना चाहिए ताकि समाज में जाति प्रथा का अंत किया जा सके। अगर ये नहीं है तो जाति प्रथा का अंत तो हो ही नहीं सकता। अभी हम चलेंगे इस पाठ के shram bibhajn aur jati pratha के जो है यहाँ पर देख सकते हो कि निबंध है। इसके लेखक का नाम है bhimrao ambedkar. इनका जन्म जो है 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को महू यानी कि महू जगह था, मध्य प्रदेश एक राज्य है, मध्य प्रदेश के महू जिला या महू जगह पर हुआ था। एक दलित परिवार में हुआ था। पूछेगा कि डॉक्टर bhimrao ambedkar का जन्म किस परिवार में हुआ था? तो दलित परिवार में हुआ था। इनकी मृत्यु जो है कब? 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। इसमें सीधे दिसंबर दिया हुआ है, 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है। देने गया इसका कलम। 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में दिल्ली में हो गया था। लेकिन एक चीज तुमको हम नहीं बताएं, डॉक्टर bhimrao ambedkar जो है उनके तीन प्रेरक व्यक्ति थे जो इसमें छूट रहा है, समझ लो है। डॉक्टर bhimrao ambedkar के तीन प्रेरक व्यक्ति थे, उनके नाम जो था वो था कौन कौन? पहला जो था गौतम बुद्ध, दूसरा का कबीर और तीसरा का ज्योतिबा फूले। ये तीन व्यक्ति को अपना प्रेरक, अपना आदर्श मानते थे और उसी के अनुसार से काम करते थे। ज्योतिबा फूले, गौतम बुद्ध यानी कि बुद्ध भगवान जो है वो, और कबीर, तीन गो आदमी को अपना प्रेरक मानते थे और इसी के अनुसार से अपना काम करते थे। समझ में आ गया? अभी हम अगला पॉइंट पर चलेंगे, shram bibhajn aur jati pratha का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे। shram bibhajn aur jati pratha के लेखक कौन है? चार ऑप्शन है यहाँ पर शो कर रहा है, चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को तुम्हारा आंसर बताना है। कौन होगा? बाबा साहेब bhimrao ambedkar. इसका आंसर भी नीचे शो करेगा, बाबा साहेब bhimrao ambedkar. इसके लेखक का नाम है डॉक्टर bhimrao ambedkar, जो संविधान के जनक, संविधान के पिता, संविधान में इनका बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है। तो कौन हो गया? श्रम विभाजन जाति प्रथा के लेखक बाबा साहेब bhimrao ambedkar. अगला क्वेश्चन देखो, लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? जाति प्रथा को, उद्योग धंधों की कमी को, जनसंख्या को और शिक्षा को। क्या होगा? जाति प्रथा को। लेखक जो होता है वो बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण जाति प्रथा को मानते हैं। किसको मानते हैं? जाति प्रथा को। इसका आंसर सबको मालूम चल रहा है, और जो ऑनलाइन वाले बच्चे देख रहे हैं, अगर आपको आंसर मालूम है तो नीचे कमेंट करते चलिएगा। अगला है तीसरा क्वेश्चन, shram bibhajn aur jati pratha क्या है? साक्षात्कार, कहानी, भाषण, निबंध। अभी हम कुछ देर पहले बताए थे कि ये जो है shram bibhajn aur jati pratha निबंध है। क्या है? निबंध है। तो क्या देर पहले हमें बताएं ये क्या है? एक निबंध है। पूछेगा ये क्वेश्चन कि निबंध है, कि कहानी है, कि साक्षात्कार है, कि भाषण है। चलिए इसका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन, पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है। क्या करती है? पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण क्या करती है? जाति प्रथा, लोकतंत्र, shram bibhajn या प्रत्यक्ष। तो इसका भी आंसर होने वाला है जाति प्रथा। कौन नंबर आंसर? इसका भी आंसर क्या होने वाला है? जाति प्रथा। पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण क्या करता है? जाति प्रथा। अगला क्वेश्चन है पांचवा नंबर, अंबेडकर के माता का नाम क्या था? अंबेडकर के माता का नाम क्या था? शीलाबाई, भीमाबाई, कुंतीबाई, रानीबाई। ऑप्शन देख लो, इसका आंसर होने वाला है ख नंबर, भीमाबाई। क्या होगा? ख नंबर, ख यानी भीमाबाई। इसके जो माता जी का नाम था वो भीमाबाई। अगला आएगा इसके पिताजी का नाम, एक दो क्वेश्चन के बाद उसका भी देख लेना है। चलिए तो इसका आंसर हो गया। अगला है डॉक्टर bhimrao ambedkar का जन्म कब हुआ? चलिए चलिए यहाँ चार ऑप्शन है, अभी हम तो कुछ देर पहले बताए थे। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के महू जगह पर। मध्य प्रदेश के महू जगह पर इनका जन्म हुआ था। इनके माता का नाम है भीमाबाई और पिता का नाम है रामजी सकपाल, कुछ करके सी है। तो आगे हम चलेंगे तो पता चल जाएगा इनका निधन जो है छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को हो गया था। क्लियर? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, डॉक्टर bhimrao ambedkar का जन्म कहाँ हुआ था? ये क्वेश्चन बहुत इजी है। डॉक्टर bhimrao ambedkar का जन्म मध्य प्रदेश के महू में हुआ था, यानी सबसे लास्ट वाला घ नंबर, क ख ग घ, मध्य प्रदेश के महू में हुआ था। इनका जन्म कब कहाँ हुआ था? मध्य प्रदेश के महू में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम क्या था? डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम कौन नंबर? राधेश्याम सकपाल, रामजी मलोजी सकपाल, रामकिशन सकपाल, रामदेव सकपाल। इसका आंसर ख नंबर होने वाला है, रामजी मलोजी सकपाल। रामजी मलोजी सकपाल इनके पिता का नाम था। डॉक्टर bhimrao ambedkar के पिता का नाम रामजी मलोजी सकपाल था। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया था? डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत सारे पत्रिका का संपादन मतलब एडिटर बनता है, एडिटर का हम जानते हो हिंदी में बोलते हैं उसको संपादन। तो पुरस्कृत भारत, उज्जवल भारत, उड़ता भारत, बहिष्कृत भारत। तो इसका आंसर सबसे लास्ट वाला बहिष्कृत भारत हो जाएगा। बहिष्कृत भारत का मतलब है कि भारत को बहिष्कृत करना, भारत में जाति प्रथा को बहिष्कृत करना, इसीलिए बहिष्कृत भारत का जो पत्रिका था उसका ये संपादन किए थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सबसे लास्ट वाला। अगला क्वेश्चन है दसवां नंबर, निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना अंबेडकर की है? देखो है, निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना अंबेडकर की है बताओ। इसमें हु आर सुद्रास ये भी है, the untouchable, the caste in India, इनमें से सभी, यानी कि तीनों रचनाएं हैं। ये बहुत सारे रचनाएं किए थे उनमें से तीनों है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, डॉक्टर bhimrao ambedkar की मृत्यु कब और कहाँ हुई थी? देखो डॉक्टर bhimrao ambedkar की मृत्यु अभी बताए हैं, छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को दिल्ली में इनकी मृत्यु हुई थी। इसमें ऑप्शन में है देखो तो छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन, सीधे उन्नीस सौ छप्पन दिया हुआ दिल्ली में, लेकिन इसमें छह दिसंबर तुम लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? छह दिसंबर लिख सकते हो। छह दिसंबर जो है, ठीक है।
6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य दिल्ली में इनका मृत्यु हो गया था, निधन। दिल्ली में इनका निधन हो गया था 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद अंबेडकर उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गए थे? दक्षिण कोरिया, इटली, न्यूयॉर्क, दक्षिण अफ्रीका। तो ये सबसे पहले न्यूयॉर्क गए थे, उसके बाद अमेरिका गए थे, उसके बाद लंदन गए थे, उसके बाद जब पीएचडी या अलग अलग प्रकार के डिग्रियां प्राप्त कर लिया तो भारत पुनः वापस आ गया था। इसका मतलब क्या हो जाएगा? ये न्यूयॉर्क में गए थे। कहाँ गए थे? न्यूयॉर्क में गए थे। अगला क्वेश्चन, आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता, भातृत्व पर आधारित होगा, किसने कहा था? किसने कहा था? डॉक्टर bhimrao ambedkar ने कहा था कि आदर्श समाज, अभी हम तुमको बताए थे कि क्वेश्चन आएगा, आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता, भातृत्व पर आधारित होगा, किसने कहा था? डॉक्टर bhimrao ambedkar. bhimrao ambedkar इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलते चौदह नंबर है लड़की, भारतीय संविधान का निर्माता के रूप में हम किन्हें जानते हैं? भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में जानते हो कि डॉक्टर bhimrao ambedkar का सबसे बड़ा योगदान है, इसीलिए भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में हम किनको जानते हैं? डॉक्टर bhimrao ambedkar को, यानी कि ग नंबर आंसर इसका सही होगा, डॉक्टर bhimrao ambedkar. डॉक्टर bhimrao ambedkar जो है, डॉक्टर bhimrao ambedkar जो है भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में जाने जाते हैं। भारतीय संविधान के पिता, भारतीय संविधान के जनक, कुछ भी कहेगा तो हम क्या कहेंगे? डॉक्टर bhimrao ambedkar को लेंगे। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर अंबेडकर का वाङ्मय यानी साहित्य हिंदी के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुका था? वाङ्मय यानी साहित्य जो है इक्कीस खंडों में प्रकाशित हो चुका था। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ग नंबर। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ग नंबर, यानी इक्कीस खंडों में प्रकाशित हो चुका था। उन्नीस, पंद्रह, इक्कीस और सत्रह, चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सही होगा, यानी इक्कीस याद रखना। छप्पन इंच का सीना मतलब छप्पन में मृत्यु हुआ था। छह गो उंगली मतलब छह छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन का निधन हो गया, निधन हो गया था। ठीक है, चौदह अप्रैल उन्नीस सौ अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ था और इनका जो खंड था वो इक्कीस खंडों में विभाजित हो गया था। समझ जाना, इक्कीस जो था थोड़ा चंदा उंदा वाला रहता है ना, याद रखो चंदा देने के तरह। यदि अपना खंड को क्या कर दिया, जिस तरीके से कोई आदमी चंदा देता है इक्कीस रुपया ग्यारह रुपया, तो इक्कीस रुपया ज्यादा कर करके ये बांट दिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन, जातिवादी तोरक मंडल भाषण लाहौर में कब हुआ था? जातिवादी तोरक मंडल जो है भाषण जो है लाहौर में हुआ था, किस लिए? ताकि जो है shram bibhajn aur jati pratha के बारे में बोला जाए। एनिलेशन ऑफ कास्ट का ये कुछ अंग था। तो कब हुआ था? उन्नीस सौ सोलह में, उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ छत्तीस में, उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस में, नहीं याद रखना, उन्नीस सौ छत्तीस, ठीक है, छत्तीस में, ठीक है। तो छत्तीस में हुआ, लेकिन छत्तीस का आंकड़ा हो गया। छत्तीस का आंकड़ा मतलब वहां पर सम्मेलन नहीं हो पाया, ये नहीं याद रखना। छत्तीस का आंकड़ा का नहीं होता है कि तोरा और एकरा में छत्तीस का आंकड़ा है। छत्तीस का आंकड़ा का मतलब पटरी नहीं बैठा, वहां पर जो सम्मेलन होने वाला था आयोजकों का सहमति न होने के कारण सम्मेलन नहीं हुआ। तो ये याद रखना कि छत्तीस का आंकड़ा हो गया, छत्तीस का आंकड़ा हो गया मतलब सम्मेलन सही तरीके से नहीं हो पाया, और नहीं हो पाया इसका मतलब है उन्नीस सौ छत्तीस में यह सम्मेलन होने वाला था। नहीं याद रहेगा, ट्रिक से याद करो। अगला क्वेश्चन है।
भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है? भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है? इसका आंसर तुम लोग बहुत बड़ी अच्छे तरीके से जानते हो, डॉक्टर bhimrao ambedkar. घ नंबर आंसर सबसे लास्ट वाला आंसर सही है, ठीक है, तो डॉक्टर bhimrao ambedkar. अगला क्वेश्चन अठारह नंबर, अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि कब धारणा की? पीएचडी की उपाधि 1913 में ये गया, तो सोच लो कि उसके कुछ ही दिन के बाद ये उपाधि प्राप्त किया होगा, तो कब किया होगा? 1916 में, 1916 में, यानी 1913 में बड़ौदा के महाराज से ये स्कॉलरशिप लिया, उसके तीन साल के बाद, ठीक है, 1916 में पीएचडी, पीएचडी की उपाधि जो है वो प्राप्त कर लिया, ठीक है, बहुत ज्यादा डिग्री था इसके पास, तो पीएचडी की उपाधि 1916 में, 1913 में ये बड़ौदा के महाराज से हेल्प मांगे थे और 1916 में पीएचडी की उपाधि प्राप्त कर लिया था। क्लियर। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर, shram bibhajn aur jati pratha बाबा साहब के किस भाषण का संपादित अंश है? अभी हम तुमको बताए हैं कि किसी का संपादित अंश है, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का। क्या है? एनिहिलेशन ऑफ कास्ट इसमें है, देखो तो ख नंबर एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, और आंसर भी नीचे दे रहा है, ठीक है, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का ये संपादित अंश है। अगला चलते हैं बीस नंबर, अंबेडकर के भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट को किसने हिंदी में रूपांतरित किया था? ठीक है, ये बहुत वीवीआई क्वेश्चन है, ललई सिंह यादव। कौन है? ललई सिंह यादव। ग नंबर आंसर जो है ललई सिंह यादव, ये सही होगा कि अंबेडकर के भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट को हिंदी में रूपांतरित कौन किया था? ललई सिंह यादव। क्लियर। अगला question, the caste in India their mechanism किनकी रचना है? The caste in India and their mechanism doctor Bhimrao Ambedkar की रचना है। डॉक्टर bhimrao ambedkar जो है बहुत सारी किताब को मतलब रचयिता रचयिता थे, उसमें से इनका एक किताब जो है द कास्ट इन इंडिया भी है, इसमें शामिल, ठीक है। अभी बाईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, अंबेडकर का जन्म किस परिवार में हुआ था? दलित परिवार में हम बताए थे, अंबेडकर का जन्म हम बताए थे कि दलित परिवार में हुआ था और श्रम विभाजन, shram bibhajn जाति प्रथा निबंध है, ये भी बताए थे, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा दलित परिवार में। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर, अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होना चाहिए? अभी हम बताए हैं दूध और पानी के मिश्रण की तरह होना चाहिए, बताए थे पिछले वीडियो में, मतलब इसी में पिछले थोड़ा कुछ देर पहले पांच दस मिनट पहले बताए थे। तो दूध और पानी के मिश्रण की तरह भाईचारे भी होना चाहिए। भाईचारे का दूसरा नाम क्या है? लोकतंत्र। लोकतंत्र का दूसरा नाम क्या है? भाईचारा। डॉक्टर bhimrao ambedkar के तीन गो प्रेरक व्यक्ति कौन थे? डॉक्टर ज्योतिबा फूले, भीम, ओकरा बाद जो है कबीर और गौतम बुद्ध, ठीक है, ये तीन गो प्रेरक व्यक्ति थे। और ये इनका मानना था कि भाईचारे का जो है वास्तविक रूप जैसे होता है दूध और पानी जिस तरीके से मिल जाता है और दूध में पानी मिल जाता है तो पानी नहीं दिखता है, उसी तरीके से भाईचारे का मिश्रण होना चाहिए, भाईचारे का वास्तविक रूप होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन, लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए? लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज जो है जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व का भाव हो, यानी कौन नंबर आंसर सही होगा, जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व का भाव हो, वह लेखक के दृष्टि में आदर्श समाज का होता है। क्लियर। अगला क्वेश्चन 25 नंबर सबसे लास्ट क्वेश्चन है, जाति प्रथा के अनुसार shram bibhajn का आधार क्या है? जाति प्रथा के अनुसार shram bibhajn का आधार क्या है? तो shram bibhajn के अनुसार मनुष्य की रुचि, रोजगार, सृजन, पैतृक पेशा। इसका आंसर होने वाला पैतृक पेशा। वो पैतृक मतलब अपने बाबा दादा का पेशा अपनाने लगता है, जिसके कारण क्या होता है कि जाति प्रथा के अनुसार ये shram bibhajn का आधार बन गया हुआ बन गया हुआ। तो क्या हो जाएगा? पैतृक पेशा। तो यहाँ पर 25 ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर के नोट्स जो जन्म था मेन मेन चीज को कवर करा दिए हैं। और जो बच्चे यूट्यूब पर देख रहे हैं, इस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप इस चैनल पर नए हैं और पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर बढ़िया लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को एक ग्रुप में जो होता है व्हाट्सएप ग्रुप जो आपके साथ दोस्त होगा उस सब के साथ शेयर कर दीजिए।